छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्बंता देगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी टिप्स जिसे जानकर आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि काशी बात मुझे पहले पता होती किसी भी काम को कंप्लीट करने के लिए रियल मुटिवेशन की अवशकता होती है और एक बार मुटिवेट हो जाने के लिए आप उस काम को करने के लिए तयार होते हैं आप ये ज़रूर जानना चाहोगे कि लाइफ में पैसा कितना महत्वपून है और हमेंसे हर व्यक्ति अच्छे से जानता है कि life में पैसा बहुत महत्वपून है Life में बड़ा बनना है तो पैसा चाहिए आगे बढ़ना है तो पैसा चाहिए मतलब कुछ भी करना है तो पैसा चाहिए Business शुरू करना है पैसा चाहिए सब यही सोचते हैं कि काश मेरे पास इतना पैसा होता कि मेरे पास बंगला होता गाड़ी होती और एक ऐसा अच्छा बिजनस होता जो खूब चले लगातार चले और चलता रहे आज भारत में 80 प्रतुषत युवा बिजनस करना चाहते हैं पर उनके पास बिजनस का स्टार्ट अप करने के लिए बिल्कुल भी पैसा नहीं होता ये बात सच है कि बिजनस को शुरू करने के लिए पैसा जुरूरी होता है लेकिन आप बिना पैसे के भी बिजनस शुरू कर उसमें जिरो से बिजनस शुरू किया और एक बहुत बड़ा कीर्थिमान स्थापित किया और इसका मैं एक रियल एक्जामपल हूँ और आप जानते हैं कि मैं केवल अपने एक्सपीरियंस की वही बात शेयर करता हूं जो प्राक्टिकली अपने कंपनी में इंप्लिमेंट करत एक चीज मैं आपको और बताना चाहता हूं जो आप भली भाती जानते हैं कि जंगल में सबसे बड़ा जानवर जो होता है वो हाथी होता है सबसे उचा जानवर जिरा और वही अगर चतुराई की बात करें तो सबसे चतुर लोम्री होती है लेकिन तेजी की बात करें तेज की बहदूरी दिखाई दिती है। शेर हर वक्त हर प्राणी के अंदर अपना एक शिकार देखता है। उसे पता होता है no risk no gain और इसलिए शेर हमेशा risk लेने के लिए तयार होता है। और इसलिए कहा जाता है where there is a well, there is a way. शेर के लिए दुनिया का प्रतियक प्राणी एक भोजन होता है। उसी तरह आपको भी दुनिया के प्रतियक प्राणी में प्रतियक व्यक्ती में एक client नजर आना चाहिए। आपको ये महसूस होना चाहिए कि इस व्यक्ती के साथ मैं business किस तरह से कर सकता हूँ। शेर को सब कुछ आसान लगता है। उसी तरह businessmen का दिमाग इस तरह का होना चाहिए कि उसे हमेशा ये महसूस हो कि जो मैं सोचता हूँ वो मैं कर सकता हूँ। मैं आपको एक real example बताता हूँ जिन में सिर्फ दिमाग लगाया, थोड़ा सा trick लगाया और काम करना शुरू किया और नुरंतर आगे बढ़ता चला गया। बिजनस में scalability अगर हो अगर किसी भी बिजनस में scalability है तो इस business को बहुत आसानी से बहुत सारे माध्यम से scale किया जा सकता है। वहीं आप बहुत सारे लोगों के साथ collaboration करके भी अपने business को scale up कर सकते हैं, partnership के माध्यम से कर सकते हैं, investors द्वारा लगाए गई पूंजी से भी अपने व्यापार को scalable कर सकते हैं, friends आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं कि Apple वर्ड का सबसे बेस्ट ब्रैंड है और Steve Jobs इसके founder है, आपको जानके आश्यारे होगा कि Apple जो mobile phone company है, laptop company है, gadgets and electronics company है, वो अपना खुद कोई भी product नहीं ब खरिती हैं क्योंकि Apple के सारे के सारे product designed in California है, assembled in China है and all the parts are provided by the faxcon, लेकि उसके बावजूद भी वो दुनिया के सबसे number one company बन गई, दूसरा example Facebook है, Facebook एक ऐसी user friendly website है जिसके founder Mark Zuckerberg है, Mark Zuckerberg में एक ऐसी website बनाई जो बहुत जादा user friendly है, और user friendly होने की वज़ा से Facebook को बहुत अदिक काम Facebook पर नहीं करना होता, उन्हें तो केवल उस site को maintenance के रूप में उसको regular maintain करना होता है, जो user है वही इस website पर videos, photos, images, content, text, post करते रहते हैं, जिसकी वज़ा से बहुत बढ़ा data bank Facebook प पर आगया, बहुत सारे लोग उसके friendly user बन गए, और आगर आप देखें, तो हिंदुस्तान में जितनी जंशनक्या हमारे देश की है, उससे जादा Facebook के active user हैं, जिसकी वज़ा से बहुत सारे लोग अपने product, अपनी services को advertise करने के लिए Facebook को पैसा देना लगे, और Facebook की income ही केवल लोगों से advertisement के माधियम से पैसा कमाने की है, इसके लावा बहुत सारे ऐसे example हैं, जैसे Ola, जिनकी अपनी खुद की कोई कार नहीं है, लेकिन उसके बाद भी बहुत बड़ी company बन गई, जो टेक्से services पोवाइड करती है, Ola, Uber, ऐसे बहुत सारे example हैं, इसके लावे एक example में आपको और बताता हूं, Redbus.in, जिसका जिक्र मैंने अपनी पिछली वीडियो में किया है, अगर आप Redbus.in से related जो भी information चाहते हैं, तो I button पर click करके आप मेरी वो वीडियो वो detail देख सकते हैं, जो आपको बहुत बड़ी information देगी, अगर हम list लेकर बैठें, तो हजारों ऐसे example हैं, जिनसे हम यह चीज समझ सकते हैं, जिनका अपना कोई product नहीं है, वो केवल service provider है, या first party to third party के साथ मिलकर काम करते हैं, privago.com, makemytrip.com, OYO, यात्रा, मंत्रा, ऐसी बहुत सारे site, जो केवल वो services provide करने का काम करती हैं, और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जानकारी को पहुँचाने का काम करती हैं, बिना पैसे के भी business किया जा सकता है, इसी तरह कोई भी व्यक्ति, अगर अपना business शुरू करन चाता है, तो कोशिश करें कि कम से कम investment में जादा से जादा return आए, जैसे third party related business, बहुत सारे लोग third party related material supply का का काम करते हैं, एक व्यक्ति से material लेते हैं और दूसरे को provide करते हैं, ऐसे बहुत सारे example हैं, जैसे इंडिया में indiamark.com, exporters india.com, और china में alibaba.com, जिनका अपना कोई business नहीं है, वो किवल buyer, seller, importer और exporter को यह सुविधा परदान करते हैं, जहां वो आपस में एक दूसरे के साथ transaction कर सकते हैं, इसके अलावा बहुत सारे लोग नए नए concepts पर काम कर रहे हैं, जैसे manpower consultancy, जैसे work from home, like housekeeping department, यह वो लोग हैं, जो एक से लेकर दूसरे व्यक्ति तक support provide करते हैं, और उनकी earning उन लोगों से होती है, आप खुद की website बना कर भी आज affiliate marketing के माध्यम से, blog writing के माध्यम से, content writing के माध्यम से, और इसके अलावा YouTube channel बना कर भी बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे काम हैं, जहां पर investment या तो zero होती है, या बिलकुल नाके ब rate कर सकते हैं, यदि आपके पास कोई अच्छा business idea है, तो आप investors के साथ qualification करके, और अपने business को दूसरे लोगों के साथ share करके भी बहुत बड़ा business कर सकते हैं, startup funding लेकर भी आप अपने business को establish कर सकते हैं, और startup funding से related बहुत सारे videos, जैसे investors कैसे ढूंडे, investors के लिए proposal कैसे design करें, औ proposal design करने के बाद meeting में उसको कैसे represent करें, यह साल informative video मेरे YouTube channel पर आप देख सकते हैं, उसके लावा business करने के लिए सिर्फ पैसा नहीं, दिमाग के जरूत होती है, यदि आप अपने दिमाग का सही तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं, तो आप बहुत ही छोटे निवेश में या ना क के बरावर निवेश में बहुत बड़ा व्यापार कर सकते हैं, हर कोई हर चीज नहीं कर सकता, लेकिन हर व्यक्ति कोई ना कोई एक काम जरूर बहुत अच्छे से खर सकता है, जरूरत है तो केवल अपनी आत्मशक्ती को जगाने की, इसलिए मेरी कविता है कि ठान कर देखो हृदय में काम कोई मुश्किल नहीं, अगर आपने अपने पैशन को प्रोफेशन में बदलने का निर्ने कर लिया, तो मैं दावा करता हूँ कि जीवन में आपको हर वो सफलता प्राप्त होगी, जिसे पाने का हक आपको है, जिसे पाने के बारे में जोश, जजबा और जु प्रेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर लिखें और अपने दोस्तों के साथ वोट्साप और फेस्बुक पर इस वीडियो को जरूर शेर करें, फ्रेंट्स मैं दॉक्ट्रमित महेश्वरी आपके सुनेर भविश्य की कामना करता हूँ, जय हिंद, जय भारत